हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। मुकाबला है यहाँ पे न्यूजीलैंड बनाम अफगानिस्तान। एक और फैंटेसी प्रीव्यू का समय आ चुका है एंड ये मुकाबला होगा है Chennai at the M A Chidambaram, also known as Chepauk. तो यहाँ पे आपको देखना चाहिए काफी सारा स्पिन एंड विन प्रेडिक्शन। बाकी सबके पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज जो आपको देना जरूरी था, मैं ये प्रीव्यू रिकॉर्ड कर रहा हूँ with half the South Africa Netherlands game complete. पांच छह विकेट गिर चुके हैं साउथ अफ्रीका के एंड बहुत लोगों के कमेंट्स मैंने पढ़े, not all directed towards me but even towards other people, कि आपने साउथ अफ्रीकन लोअर ऑर्डर को क्यों नहीं लिया, आपने न्यू नेदरलैंड्स बॉलर्स को क्यों नहीं बैक किया। आप एक बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ फैंटेसी पर्सपेक्टिव से, जो हमेशा जरूरी है, you have to play the percentages. ऐसा नहीं होगा कि आप ये प्रिडिक्ट करके चलो कि भाई मिलर रन बना देंगे या क्लासन रन बना देंगे। आप बताइए कि अगर गेम के स्टार्ट में मैं बवूमा या रासी वैन डसन को ड्रॉप करके मिलर या क्लासन को लेता तो क्या आप उस मूव से अग्री करते? बिल्कुल भी नहीं। तो as a fantasy analyst, expert, जो भी आप जिसी को जो भी बुलाओ, जो भी नाम से कहो, या आप अपने अपने आप को शूज में डाल के सोचिए कि क्या आप वो मूव लेते नहीं, क्योंकि सेवन या एट आउट ऑफ टाइम्स वो चीजें नहीं होती। ये जो चीजें होती है गेम में टू आउट ऑफ टेन टाइम्स होती हैं, on better days three out of ten times. तो आपको परसेंटेजेस खेल के चलने पड़ेंगे। एंड फिर भी आपको लग रहा है कि ठीक है टीम सही नहीं है, आपको कुछ एडिट करना है, तो आप फ्रीली करिए, क्योंकि जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, आप पैसे लगाने तो आपका ड्यूटी है वो ड्यू डिलिजेंस करना। अगर आपको लग रहा है कि मैं कुछ सही नहीं कर रहा हूँ, आप उस चीज को बदल दीजिए। तो बस ये बात को मैंने एड्रेस करनी थी, not only from my perspective but क्योंकि काफी लोगों के साथ मैंने सुनते हुए देखा, कुछ दोस्तों से बात की जो खुद वीडियोस बनाते हैं। सो I think ये काफी एक अनफेयर बात मैंने देखी। सो I thought मैं ये बात आप तक पहुंचाऊं कि आप अपने आप को उस सिनेरियो में डाल के देखिए कि क्या आप वो मूव लेते। अगर आपको फिर भी लगता है जस्टिफाइड है तो आपको वो मूव प्री गेम ले लेना चाहिए था। जैसे मैंने कहा कि मैंने उस दिन वो गेम, आज के गेम में एकरमैन को इसलिए नहीं लेके मार्करम को लिया क्योंकि मुझे लगा था कि दो तीन विकेट जाएंगे एंड मार्करम को ठीक ठाक मौका मिलेगा, बट क्या मुझे लगा था कि चेस में छह से सात विकेट गिरेंगे? बिल्कुल भी नहीं लगा था। So that is how the game goes. अगर आप ये चीजें एक्सेप्ट करने को तैयार होके तैयार होके ऐसे दिन भी होंगे एंड ऐसी चीजें चलेंगी तो आप खेलिए, नहीं तो आप अपनी टीम बनाइए। एंड अगर आपको उससे भी नहीं जम रहा तो फिर मत खेलिए, क्योंकि फैंटेसी है तो रिस्क तो बिल्कुल होगा। ये फिक्स डिपॉजिट नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। Sorry for the boring monologue, but ये बात मुझे आप तक पहुंचानी थी तो खाली ये बात आप तक आप तक मैंने रखी है। ऑब्वियसली फाइनल कॉल हमेशा आपका रहेगा। चलते हैं विन प्रिडिक्शन की तरफ। New Zealand obviously favourites to win this game and obviously क्योंकि ये स्लो पिच है, आप अफगानिस्तान को बिल्कुल भी रूल आउट नहीं कर सकते हो। काफी हाई कॉन्फिडेंस से आ रहे हैं। दिल्ली में एक ट्रैक जहां पे हमने पहले कोई टर्न नहीं देखा, वहां के उन्होंने कमाल कर दिया।
एंड स्मॉल लीग्स हम खेलेंगे MyMaster11 पे, एक अच्छा सा खासा गिव अवे है तो जरूर ज्वाइन कर लेगा। ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में and at the rate fantasycricpro पे हमारे साथ जरूर जुड़ेगा। जो भी फाइनल टीम्स है, अपडेट्स है, सब कुछ आपको वहीं पे मिलेंगी। And like always remember to like, comment, share and subscribe. And अब चलते हैं आगे की तरफ। वेदर रिपोर्ट की बात की जाए तो clear sunny weather for the game, but high levels of humidity आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और हमने देखा है कि सेकंड गेम जो यहाँ पे था न्यूजीलैंड बांग्लादेश वाला गेम, वहाँ पे बैटिंग पिच थोड़ी सी बेटर थी। तो पिच रिपोर्ट पे प्लीज ध्यान दीजिए क्योंकि उससे आपको काफी हिंट्स आएगी कि किस टाइप का बैटिंग ट्रैक रहेगा। बट जो यहाँ पे ट्रेडिशनल ट्रैक्स है, हम ऐसा नहीं देखेंगे कि कोई 350 वाली पिच आपको यहाँ दिख जाए। Generally 300, 320 are the good scores. या ऐसा तो नहीं है कि आसान पिचेस हैं यहाँ पे बैटिंग के लिए, कुछ थोड़ी बेहतर है, कुछ थोड़ी और मुश्किल है। तो टोटली पिच रिपोर्ट पे डिपेंड करेगा। जो देखिए वहां पे विजिबल क्रैक्स थे, वाइल जो दूसरी न्यूजीलैंड बांग्लादेश वाली गेम थी वहां पे डेड ग्रास था। तो अब डेड ग्रास क्या करता है, वो पिच को पकड़ के रखता है, जिससे क्या होता है that the pitch does not open up and cracks don't open up. And जब क्रैक्स ओपन अप नहीं करते तो बॉल कम टर्न करता है। तो इस बात का ध्यान रखिए, पिच रिपोर्ट में इन बातों को सुनिए एंड वही हिसाब से हम बनाएंगे हमारी टीम। तो चलते हैं आगे की तरफ। उससे पहले एवरेज टर्न की बात की जाए तो ये हमने देखा था चेन्नई में ठीक ठाक अमाउंट ऑफ टर्न था। आईपीएल में भी हमने ये बात ऑब्जर्व की थी कि चेन्नई में टर्न थोड़ा सा ज्यादा तो होता ही है। एंड विद जडेजा हमने देखा था, अगर ये कहते हैं कि वापस यही पिच यूज किया जाएगा जो ऑस्ट्रेलिया वाले गेम में यूज किया गया, वहां पे हमने देखा सेम स्पॉट से इतना वेरिएबल अमाउंट ऑफ टर्न था, एक बॉल 2.7 तो एक बॉल 5.4 डिग्रीज। तो वेरिएबल अमाउंट ऑफ टर्न यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। स्क्वाड न्यूज की बात की जाए, विलियमसन सैडली वापस से अनफिट है एंड बहुत ही अच्छी काम पारी खेल के गए in the last game, but sadly fitness ने उनका साथ नहीं दिया एंड मे बी टूर्नामेंट के सेकेंड हाफ में वापस अवेलेबल हो। अभी के लिए टॉम ब्लंडल है रिजर्व्स में, बट केन विलियमसन को स्क्वाड से नहीं निकाला इन्होंने इन द होप कि वापस रेडी हो जाएंगे। क्योंकि प्रॉब्लम क्या है, अगर आप वर्ल्ड कप में कोई प्लेयर को स्क्वाड से निकालते हो तो उन्हें वापस ऐड करना अलाउड नहीं होगा। Tim Southee also likely to be fit for this game. Expected 11 की बात की जाए तो we start with New Zealand. अब यहाँ पे चेंजेस जो होंगे ऑब्वियसली केन विलियमसन यहाँ पे आपको नहीं दिख रहे, Tom Latham back as captain and wicket keeper. क्या मार्क चैपमैन खेलेंगे या इश सोढी? इससे आपको एक बहुत बड़ा हिंट मिल जाएगा कि क्या पिच में टर्न है अगर ये लोग एक एक्स्ट्रा स्पिनर ऐड करके जाते हैं। And one between Lockie and Southee. Lockie ने बहुत अच्छी बॉलिंग की in the last game, so interesting रहेगा देखने को कि किसको निकाला जाए। अफगानिस्तान की बात की जाए तो काफी सिमिलर लाइनअप मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। इंग्लैंड को हरा के आ रहे हैं, so no reason to change the lineup. But एक जो चीज है वापस, अगर पिच बहुत ही ज्यादा स्लो है, they might be tempted to remove Azmat Omarzai and take Noor Ahmad. But obviously बहुत ही लेफ्ट फील्ड मूव है, ऑलरेडी इनके पास तीन मेन स्पिनर्स बैठे हुए हैं। बट जस्ट इन केस अगर वो ये मूव लेते हैं, आप समझ जाना कि पिच थोड़ी ज्यादा और स्लो हो सकती है। अब चलते हैं individual. Remember to sign up on the MyMaster11 and Exchange22 app. दोनों ऐप्स पे नो जीएसटी है, तो इंश्योर आप साइन अप कर लें। ऐप्स के लिंक्स है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। एंड रिमेंबर Exchange22 पे आपको रुपीज फिफ्टी रियल कैश मिल जाएगा on sign up, so don't miss out on the chance.
अब चलते हैं टीम न्यूजीलैंड की तरफ। पहले player Devon Conway, I think अच्छी खासी fantasy value start and starting में रिस्क भी बहुत कम लेते हैं, तो वो हिसाब से ठीक ठाक आपको वैल्यू दे जाते हैं एंड कैचिंग पोजीशन में भी रहते हैं। इनकी एक थ्रेट जो हो सकती है स्टार्टिंग में, अगर पिच एक्चुअली बहुत ज्यादा स्लो है तो मुजीब स्टार्टिंग में उन्हें थोड़ा बिल्कुल परेशान कर सकते हैं। Will Young likely to come back now, back as opener, and मेरे लिए काफी 50-50 पिक है। स्लो ट्रैक पे कितना अच्छे से अडेप्ट कर पाएंगे that will be the key. अगर अच्छी बैटिंग ट्रैक है तो बिल्कुल मेरी टीम में रहेंगे, तो totally based on the kind of track that will be there in this game. Rachin Ravindra one down वापस I think इन्हें आ जाना चाहिए। अब स्लो ट्रैक पे बॉलिंग वैल्यू भी बहुत हाई हो जाएगी, बैटिंग वैल्यू तो ऑलरेडी इनकी अच्छी खासी चल ही रही है। लास्ट गेम में कुछ खास कर नहीं पाए थे, बट I think काफी अच्छे प्लेयर हैं, तो डेफिनेटली हमारी टीम में रहेंगे। एंड काफी राइट हैंडर्स भी अफगानिस्तान में, तो वो हिसाब से बॉलिंग के मौके भी अच्छे। डैरिल मिचेल बहुत ही अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। लास्ट गेम में वापस I think against the odds एक अच्छी पारी खेल के गए थे, जब थोड़ी सी स्ट्राइफ में थी टीम, आके थोड़ा अच्छे से एक्सेलरेट किया। स्टार्टिंग में एक दो रिस्क लिए एंड एक जो कैच था ऑलमोस्ट बच गए वहां पे बाउंड्री पे, तो एक वो चीज के साथ कि स्टार्टिंग में काफी रिस्क लेते हैं अपनी इनिंग्स में, बट अच्छे प्लेयर हैं। Main challenge in this game will be the Afghanistan spin trio in the middle, but value इनकी भी अच्छी होनी चाहिए इस मुकाबले में। Remember to use the MyMaster11 investment leader board. इसमें आपको क्या करना है, आप ज्यादा से ज्यादा लीग्स ज्वाइन करोगे एंड आप इनमें से कुछ प्राइजेस जीत पाओगे। तो सिंपल सी चीज है, बिल्कुल जरूर पार्टिसिपेट करिएगा। एंड अगर आपको ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करना है बट आप ग्रैंड लीग प्लेयर हो तो आप ये पॉइंट्स वाला लीडर बोर्ड खेल सकते हो। इसमें खाली आपको इनका जो जीएल है वो ज्वाइन करना है, ज्यादा से ज्यादा टीम से ज्वाइन करो ताकि जो टीम्स के हाईएस्ट पॉइंट्स है वो गिने जाएंगे इन the leader board. तो ये हुई लीडर बोर्ड्स की बात। टॉम लेथम की बात की जाए तो स्टार्टिंग में कम रिस्क लेते हैं, टीम के लिए करंटली विकेट कीपिंग कर रहे हैं, I think captain भी वापस होंगे। फैंटेसी वैल्यू ठीक ठाक कहूंगा, एज इनके साथ प्रॉब्लम क्या है कि जब भी टीम स्टार्टिंग में अच्छा करती है तो इन्हें पुश डाउन कर दिया जाता है। जैसे हमने लास्ट गेम में देखा कि ग्लेन फिलिप्स ऊपर आ गए। अगर स्टार्टिंग में टीम अच्छा नहीं करती है तो वाइल ये आराम से एक फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से 20-30 दे सकते हैं, बट कभी कभार स्पिन के सामने फंसते हैं। एंड अगर ये गेम में स्लो पिच है plus with the Afghanistan spin, I don't think the challenge will be easy, क्योंकि डेविन कॉनवे ऑलरेडी वो कीपिंग स्लॉट पकड़ के बैठेंगे and maybe even Gurbaz. Glenn Phillips की बात की जाए तो I think अच्छे पिक बन सकते हैं, वापस ऑफ स्पिन के लिए यूज किए जाएंगे in the middle overs and साथ साथ में बैटिंग वैल्यू भी ठीक ठाक होगी। I am expecting him to get to bat in this game and field में तो आपको पता है कि जहां बॉल जाती है 300 बॉल में से एटलीस्ट 30 टू 40 बॉल्स तो इनके पास कैसे ना कैसे पहुंच ही जाते हैं। मिचेल सैंटनर की बात की जाए, बहुत अच्छी स्पेल डाली इन्होंने in front of Netherlands and उसके बाद वाले गेम्स में भी स्टेबल लगे हैं बांग्लादेश के सामने में भी। एंड यहाँ पे वापस अगर स्लो पिच होगी तो विदाउट अ डाउट आपकी टीम में रहेंगे, चाहे बैटिंग बॉलिंग फर्स्ट या bowling second. Matt Henry, I think GL पे आप इन पे चांस ले सकते हो। हमें पता है कि अगर मूवमेंट नहीं मिलेगी इन्हें अपफ्रंट तो इन्हें कुछ तकलीफें हो सकती है। एंड इंटरेस्टिंग टू सी कि इन्हें टीम में बैलेंस कैसे किया जाएगा अगर टिम साउदी वापस आते हैं। बट बेस टीम में इन पे बिल्कुल भी चांस नहीं लूंगा, इस काफी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं तो वो हिसाब से अच्छी पिक है।
Trent Boult finally in the last game थोड़े अपने रिदम एंड फ्लो में लगे, वापस ये जो कंडीशंस है इन्हें सूट नहीं करेगी, बट बिल्कुल मेरे बेस टीम में ये भी जगह ढूंढ लेंगे एज एक क्लास एक्ट प्लेयर है। Lockie Ferguson, I think fantasy value opportunity meter and risk meter दोनों हाई एंड पे, एज बहुत अग्रेसिव बॉलिंग करते हैं एंड पेस के साथ करते हैं, जो अफगानिस्तान को बिल्कुल परेशान कर सकता है। तो I think ये ऐसे प्लेयर हैं, या तो आपके लिए जीएल कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन बन जाएंगे या तो बिल्कुल टीम के बाहर हो जाएंगे। इनका जो रोल होता है जनरली ऐसा ही होता है, बट बेस टीम में बिल्कुल मेरी रहेंगे ये भी। इस सोडी अगर खेलते हैं, अगर वापस मैंने जैसे कहा कि स्पिनर्स अगर ये गेम में आते हैं, आपको एक इंडिकेशन मिल जाएगा प्लेइंग 11 से कि ज्यादा स्पिन हो सकती है ट्रैक, तो अगर इस सोडी आते हैं इस गेम में बिल्कुल आप इन्हें ट्राई कर सकते हो based on that signal. Tim Southee if he plays जरूर मेरी टीम में रहेंगे, बट टोटली डिपेंड्स कि अब न्यूजीलैंड कैसे इन बॉलर्स को बैलेंस करे, क्योंकि इनके पास काफी ऑप्शंस है। बट टिम साउदी क्योंकि सीनियर प्लेयर है, I think जगह ढूंढ लेंगे। Jimmy Neesham unlikely to start. अब चलते हैं टीम अफगानिस्तान की तरफ। रहमानुल्लाह गुरबाज बहुत ही अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, बट मैंने लास्ट प्रीव्यू में बात पहले ही कही थी, अगर क्रिस वोक्स ये गेम खेलते हैं तो फिर रहमानुल्लाह गुरबाज उन पे सीधा कूद जाएंगे, एंड वही हुआ। आपने वही चीज देखी कि गुरबाज ने उन पे शॉट पे शॉट खेला, क्योंकि ना उनके पास पेस है ना ही कंडीशन में मूवमेंट है। बट क्या ये चीज मैट हेनरी और ट्रेंट बोल्ट के साथ होगी? I don't think so, क्योंकि काफी अडेप्टिव बॉलर्स हैं एंड कंडीशंस को अडेप्ट करके चलते हैं। हमने मैट हेनरी के साथ देखा इवन इन अहमदाबाद जो पहला गेम था, उन्हें कुछ खास मिला नहीं पिच से, बट फिर भी उन्होंने अपनी लाइन लेंथ अडेप्ट करके बैटर्स को परेशान किया, स्टार्टिंग में विकेट भी निकाले। तो वो हिसाब से I think कि ये टीम के सामने इतना इजीली नहीं होगा गेट अवे करना, एंड मे बी मैं इन पे रिस्क ले लूं even in the base team. Ibrahim Zadran बहुत ही स्टेबल प्लेयर है, अपना समय लेके खेलते हैं, बट ऑफ लेट छोटी छोटी स्टार्ट्स मिल रही है, कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं। एंड मुझे लग रहा है क्योंकि बांग्लादेश के जो स्पिनर्स एंड ऑलराउंड ऑप्शंस है वो इतने अच्छे हैं, मे बी बैटर्स मैं जीएल में ट्राई करूं, बट जो भी बैटिंग सिनेरियोज में मैं ये दिखाने की कोशिश करूंगा in the in the GL teams कि मुझे लग रहा है कि अफगानिस्तान को एक अच्छी स्टार्ट मिलेगी, तो उन टीम्स में ये बिल्कुल रहेंगे। तो जीएल में वो सिनेरियो एक बनता है, एंड बेस टीम में मे बी अगर पहले बैटिंग करते हैं एंड बिल्कुल ही फ्लैट, बिल्कुल ही स्लो ट्रैक हो with nothing in it for pace. Rahmat Shah practice matches में बहुत अच्छे खेले, बट उसके बाद टोटली आउट ऑफ फ्लो लगे हैं, वापस ये भी एक जीएल कैंडिडेट ही बनेंगे। हशमतुल्लाह शहीदी अपना समय लेके खेलते हैं, इनका रिस्क मीटर काफी डाउन है, एज ये काफी स्लो खेलते हैं। I think इनका करियर स्ट्राइक रेट 70 के नीचे है ओडीआईज में, तो वो हिसाब से I think आप इन्हें जीएल में वही सिनेरियोज में ट्राई कर सकते हो जहां आप समझिए ये डिसाइड कर रहे हो कि स्टार्टिंग में एक दो विकेट जल्दी गिर जाए, कोई ऐसा प्लेयर हो जो आके आपको 30-40 रन मार दे, आपको पेस से फर्क नहीं पड़ता क्योंकि फैंटेसी में उसका कोई इम्पैक्ट नहीं है, तो वो हिसाब से उन टीम्स में ट्राई किया जाता है। वापस बेस टीम में ये नहीं रहेंगे। मोहम्मद नबी I think बिल्कुल मेरी बेस टीम में रहेंगे with the with the bat value and with the ball, so I don't think too much doubt on him. And क्योंकि याद रखिएगा न्यूजीलैंड में मिडिल ऑर्डर में कुछ लेफ्ट हैंडर्स भी है, डेविन कॉनवे से स्टार्टिंग, टॉम लेथम तक, मिचेल सैंटनर भी, तो ये बिल्कुल एक की रोल प्ले कर सकते हैं, मे बी आपके लिए वाइस कैप्टनसी कैंडिडेट भी बन जाए।
इब्राहिम अली खेल, इन पे बहुत सारे डाउट्स थे प्री टूर्नामेंट, इन्हें क्यों पिक किया गया था एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लास्ट गेम में काफी हद तक उन चीजों को उन्होंने आंसर भी किया एंड वापस ऐसे प्लेयर हैं जो एक्चुअली काफी अडेप्टिव हैं, अगर जरूरत हो तो शॉट्स भी मार सकते हैं, जरूरत हो तो स्टेबली भी खेल सकते हैं, प्लस विकेट कीपिंग ड्यूटी इनके पास भी होगी। May be twenty to twenty five percent GL teams में इन्हें मैं ट्राई करूं। अजमतुल्लाह उमर, जैसे मैंने कहा कि जब कंडीशन, जब एकदम फ्लैट आउट कंडीशन हो तब ये बहुत अच्छे बन जाते हैं, बट जैसे ही या तो ज्यादा स्लो कंडीशन हो या सामने कुछ एक्सट्रीम फास्ट बॉलर्स हो तो उन्हें तकलीफें हो सकती है। तो क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी इतने सारे अच्छे ऑप्शन हैं, मे बी ये मेरे बेस टीम में ना फिगर करें। If Afghanistan bowls first, maybe कुछ टीम्स में इन्हें ट्राई करूंगा। Rashid Khan, I don't think I need to discuss this player, class act है, हर सिनेरियो में बहुत इंपॉर्टेंट बनेंगे। And also just to add, Exchange22 पे I think काफी अच्छे रेट पे है, तो बिल्कुल वहां पे भी उन्हें। Mujeeb ur Rahman, I think last game में भी इनके बारे में बहुत डिटेल में बात की मैंने, एंड I think ये गेम में इनका इम्पैक्ट और भी ज्यादा होगा अगर एक स्लो चेन्नई वाली पिच इन्हें मिली। अगर एक फ्लैट पिच हो इनका इम्पैक्ट बहुत कम हो जाता है, सेकंड बॉलिंग में और भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एज ये अपने ज्यादातर ओवर्स थर्टीथ ओवर के पहले खत्म कर देते हैं। तो सेकंड इनिंग्स में ज्यादा इंपॉर्टेंट, फर्स्ट इनिंग्स में ज्यादातर इन्हें खेल के निकाला जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। मुजीबुर रहमान, फजल हक I think ठीक ठाक पिक है। अगर कोई जादू से अगर कोई कह दे कि लाइफ ग्रास हो कल पिच पे तो फिर ये ट्राई करने लायक बन जाते हैं, एल्स इनका फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है, तो प्रॉब्ली अगर एक दो जीएल टीम में ट्राई किया तो किया, एल्स बेस टीम में नहीं रहेंगे। नवीन उल हक I think काफी इंप्रेसिव है, मैंने जो, जो उन्होंने बटलर को भी बॉल डाली I think काफी अच्छी थी एंड इनके चेंज अप्स अच्छे हैं। फर्स्ट बॉलिंग में वापस मेरी टीम में मे बी इनको जगह मिल जाए, एल्स जीएल में एटलीस्ट अच्छी खासी टीम्स मैंने फर्स्ट बॉलिंग में ट्राई करूंगा because of his role in the team. Najibullah Zadran unlikely to play, I think काफी फोकस किया इन पे हमने, बट फॉर्म नहीं रहा है इनके साथ, so fair enough, obviously form नहीं है तो खेलना अनलाइकली है, खेले तो एक दो जीएल टीम में ट्राई कर लेना। Remember to sign up on Exchange22, no GST and no TDS app. App का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से जरूर साइन अप करेगा। अब चलते हैं हमारी तो अब चलते हैं फैंटेसी टीम की तरफ एंड टीम के पहले इंश्योर किया आप सभी फ्री कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लें, दो टीम्स के साथ ज्वाइन करेगा एंड फर्स्ट प्राइज है five thousand, so nothing to lose. Ensure that all of you participate. अब बनाते हैं हमारी आज की टीम, सेम सिस्टम से जाएंगे, पहले ले लेंगे हमारे सारे ऑब्वियस पिक्स एंड उसके बाद जो भी बाकी चेंजेस है वो भी हम कर लेंगे। तो पहले डेविन कॉनवे सेक्शन से straight forward pick, batting section से अब क्योंकि केन विलियमसन नहीं है, ग्लेन फिलिप्स का रोल बढ़ जाता है एंड डैरिल मिचेल भी एक अच्छे खासे पिक बन जाते हैं, तो अभी के लिए मैं लूंगा यहाँ से डैरिल मिचेल। ऑलराउंडर से Rachin Ravindra, Mitchell Santner and Mohammad Nabi, तीनों ही काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइसेस हैं। एंड बॉलिंग सेक्शन से Rashid, Trent Boult, Matt Henry and Lockie Ferguson अगर खेल रहे हैं, काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइसेस ये भी बनते हैं। तो ये है जो सारे, ये जो पिक्स हैं आपकी टीम में प्रॉब्लम मोस्ट सिनेरियोज में रहेंगे, आपकी जो जीएल रोटेशन भी होंगे इन्हीं प्लेयर्स के अराउंड रहेंगे। अब कौन से होंगे आप बाकी प्लेयर्स जो आप जो दो स्लॉट्स हैं उनमें भरोगे।
मुजीबुर रहमान अगर एक स्लो पिच है तो मैं उनके साथ जाऊंगा, अगर एक बेटर बैटिंग ट्रैक है तो मैं जाऊंगा रहमानुल्लाह गुरबाज के साथ। तो ये हुआ मेरा एक slot from Afghanistan. Last slot, अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करती है तो मैं लूंगा उनका एक एक्स्ट्रा पेसर। अगर अगर इस सोडी खेल रहा है तो मैं उनके साथ जाऊंगा, एल्स यहाँ पे मैं जा सकता हूँ। अगर एक फ्लैट आउट ट्रैक है then I can even go with someone like Ibrahim Zadran जो थोड़ा आराम से खेल के हमको पॉइंट्स दे सकते हैं। तो अभी के लिए Ibrahim Zadran and Rahmanullah Gurbaz place holder picks हैं। आफ्टर द टॉस ये बात बदल सकती है, आपको पता चल जाएगा at the rate fantasy cric pro on Telegram. Captain and vice captain Rachin Ravindra definitely captain रहेंगे, क्योंकि जिस टाइप का रोल प्ले कर रहे हैं इन द टीम उन पे चांस लेके बिल्कुल भी पॉइंट नहीं ऐसे जो आपको प्रॉब्ली दस ओवर करके देंगे, साथ साथ में वन डाउन बैटिंग भी करेंगे। Vice captain for now Rashid Khan, क्योंकि with the bat with the ball value one of the few bowlers जो पता है हमको कि दस ओवर उनका डालना काफी लाइकली है। तो अभी के लिए राशिद खान, अगर वो चेंज हुआ मैं आपको बता दूंगा वापस ऑन टेलीग्राम। ये हुए मेरे वाइस कैप्टन एंड ये है मेरी अभी तक की टीम। उसके अलावा अब चलते हैं हमारे Grand League Options. तो बात की जाए जीएल ऑप्शंस की, मोहम्मद नबी, लॉकी फर्गसन दोनों ही काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स बनते हैं। ऑलरेडी आपको रीजंस बता चुका हूं क्यों। I select dropless bombs Will Young because of his concerns against spin, Azmatullah Omarzai क्योंकि उनका मे भी कुछ खास अपॉर्चुनिटी ना मिले with the ball and with the bat there will be some concerns in the form of matchups, and Rahmanullah Gurbaz already आपको बता चुका हूं उनके प्लेयर वन पेजर में कि क्या वीकनेसेस हैं उनकी एंड क्यों वो उनको हॉन्ट कर सकती है इस मुकाबले में। Grand league captaincy vice captaincy choices Mujeeb and Glenn Phillips batting first and bowling second, batting second bowling first Boult and Lockie. Both scenarios Rashid, Rachin Ravindra and Devon Conway काफी सेफ चॉइसेस हैं ये तीनों। तो ये हुए मेरे आज के ग्रैंड लीग पिक्स। उसके अलावा जो भी बाकी के अपडेट्स हैं मैं आपको बता दूंगा ऑन टेलीग्राम। एंड फिर से आपको ये बात बता रहा हूँ कि आप जो टीम बना रहे हो या तो आप उसके साथ जाइए, उस पर बिलीफ रखिए, एंड अगर आप किसी को भी फॉलो कर रहे हो, मेरे लिए नहीं है, बट आप किसी को भी फॉलो कर रहे हो इंक्लूडिंग मी, तब आप इस बात का ध्यान रखिए कि या तो आप उनको पूरी तरीके से बिलीव करें या तो नहीं करें, तो फिर आप अपने हिसाब से वहां पे टीम बनाइए। यही है मेरी एडवाइस आपके लिए। उसके अलावा like I always say, your money so your call. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for all your support and remember to hit the like button. Thank you so much and see you all very very soon.